Hello friends, good evening, कैसे हैं आप सब? और एक बार फिर से welcome आपके अपने चैनल में। तो जी दिन ये वीडियो बृहस्पतिवार शाम का से जो है वो स्टार्ट हो रहा है। तो अभी जो है रात का टाइम आप देख सकते हैं बाहर खिड़की की तरफ की रात का टाइम हो गया है। और यहाँ पर जो है अभी मैं खाने की तैयारी में लगी हुई हूँ। और इस वक्त जो है खाना की तैयारी करने से पहले मैं करूँगी बर्तन साफ़। दोपहर का जो लंच वगैरह किया था और फिर बच्चों के स्कूल के टिफ़िन वगैरह थे तो सारे अभी तक रखे हुए थे, मैंने साफ़ नहीं किए थे, तो सोचा अभी कर लेती हूँ, टाइम नहीं मिल पाया था। और क्या होता है कि वरुण जैसे हिमांक जैसे स्कूल से आता है ना, उसको खिलाती पिलाती उसके तुरंत बाद ही जो है उसकी थेरेपी का टाइम हो जाता है। फिर वरुण आता है तो वो खाता पीता है, तो सारे बर्तन जो है उसके बाद चाय वगैरह के दूध के एक साथ हो ही जाते हैं, तो वो टाइम लगता है तो मैं आने के बाद कर लेती हूँ, नहीं तो फिर मैं शाम को करती हूँ। तो अभी बर्तन साफ़ कर लेते हैं और फिर उसके बाद खाने बनाने की तैयारी जो है वो करेंगे, क्योंकि क्या है खाने के लिए भी जो है हिमांक के पापा का कॉल आ गया था, तो सब्ज़ी रोटी के लिए मना कर दिया उन्होंने। तो आज मैं कुछ और अलग ही जो है बनाने वाली हूँ, मैं बनाऊँगी पूड़े, तो वही उसकी तैयारी जो है अभी मैं करूँगी। उससे पहले करूँगी बर्तन साफ़, और बर्तन साफ़ करके, क्योंकि क्या है ना कि अगर टाइम है तो थोड़ा बहुत आप वो उसका बैटर रेडी करके उसको थोड़ा बहुत देर के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ सकते हैं, नहीं तो फिर आप जो है साथ के साथ बना सकते हैं। तो अभी बर्तन धो लेते हैं। और मौसम जो है वो काफ़ी चेंज हो गया है। पहले तो बिल्कुल गर्म, बिल्कुल उबलते हुए पानी में, हम बहुत तेज़ गर्म पानी में बर्तन जो है वो साफ़ करती थी, लेकिन अभी जो है बर्तन थोड़ा बहुत जो है हल्के गुनगुने पानी से ही बर्तन बहुत अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। इतना मौसम चेंज हो गया है। हाँ, कमेंट भी आया था दी आपके पास, आपके यहाँ पे इतनी गर्मी आ गई है कि आप जो गर्मी के सूट जो है आप लोग आपने पहनना शुरू कर दिया है। तो गर्मी तो देखो भाई बहुत ज़बरदस्त आ गई, लेकिन दोपहर वाली गर्मी है। सुबह शाम तो हल्की हल्की ठंड अभी है, जैसे ठंड का मौसम स्टार्ट होता है ना तो वो वाली अभी है हल्की हल्की ठंड सुबह और शाम की, तो हल्का सा आधी हाफ बाजू का स्वेटर जो है वो मैंने पहना हुआ है, तो इसमें काम चल जाता है। और दोपहर को तो भाई बहुत इतनी ज़बरदस्त धूप होती है, बहुत ज़बरदस्त, मतलब चुभने लग जाती है, इतनी धूप होती है। और सुबह शाम हल्की ठंड होती है। यहाँ पर काउंटर टॉप भी मैंने साथ में क्लीन कर दिया है। और अब मैं बैठ तैयार करने वाली हूँ पानी। ये चाशनी बोल सकते हैं आप इसको, पानी वो मीठा पानी कैसा भी आप जो है वो बोल सकते हैं। तो मैंने इसमें काफ़ी सारा पानी लिया जितना मुझे यूज़ होना है, और उसमें मैंने ढाई छोटी छोटी गिलासी होती है ना बच्चों की, छोटी सी गिलासी होती है, वो मैंने इसमें ऐड कर दी है। अगर कोई बहुत सारे लोग गुड़ में बनाते हैं तो आप गुड़ में बना सकते हो। और उसको पानी को मैंने गर्म होने के लिए छोड़ दिया है। मिलाने के तो बहुत सारे लोग उसमें गुड़ भी मिला लेते हैं, गुड़ कूट कर उसको उबलने के लिए छोड़ देते हैं और उसमें पिघल जाता है। फिर जब वो पानी ठंडा हो जाता है उससे आटा जो है वो गूंदा जाता है। तो आटा मैंने यहाँ पर ले लिया है और आटा लेकर ये पानी मैंने बीच में ठंडा कर लिया था, बिल्कुल दो बर्तनों में आप देख सकते हैं। तो पानी दो बर्तनों में डालने के बाद जल्दी ठंडा हो जाता है और अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो है धीरे धीरे पानी जो है वो डालते जाएँ और इसी में जो है बैटर रेडी हो जाएगा। स्टार्टिंग में तो ऐसा ही होगा, लेकिन तीन चार मिनट में आप लगातार इसको घोलते रहोगे ना तो अच्छे से बैटर हम आपका जो है वो बन के रेडी हो जाएगा। तो धीरे धीरे जो है पानी की कंसिस्टेंसी जो है धीरे धीरे पानी जो है वो बढ़ाते जाएं, इसको अच्छे से मिक्स करते हुए जाएं और धीरे धीरे आपका एकदम स्मूथ सा बैटर जो होता है ना, जैसे बहुत सारे लोग डोसा वगैरह बनाते हैं उसका बैटर तैयार करते हैं, ऐसे ही इसका बैटर जो है वो रेडी होता है। बस डोसे में क्या होता है कि सामान जो है जो आपको जो मान लो चटनी वगैरह बनाते हो और कुछ सामान जैसे आटा वगैरह जो कुछ होता है वो आपको शायद रात को भिगो कर रखना पड़ता है। ये साथ साथ में जो है भिगो लेते हैं, साथ साथ में बैटर ये रेडी हो जाता है और थोड़ी देर के रेस्ट होने के लिए छोड़ देते हैं और साथ साथ में जो है वो बनकर मतलब इसके आप जो है बना सकते हो। ये देखिए एकदम कितनी कस, कैसी कंसिस्टेंसी जो है वो एकदम रेडी हो गई ना, पतली है एकदम, बिल्कुल पतली पतली भी नहीं है, गाढ़ी भी नहीं है, बीच का जो कंसिस्टेंसी होती है ना वो मैंने इसकी जो है वो रखी है बिल्कुल। और थोड़ा सा पानी लास्ट में मैंने इतना ऐड कर दिया है। मैंने पूरा पूरा पानी बिल्कुल परफेक्ट तरीके से जो है वो पानी उबाला था और परफेक्ट एक भी बूंद फालतू पानी नहीं उबाला था मैंने। तो यहाँ पर इसको थोड़ी देर रेस्ट होने के लिए छोड़ देंगे, फिर उसके बाद सेकेंगे गर्मा गर्म पूड़े, क्योंकि ये था तब तक जो हिमांक के पापा भी आ जाएंगे। और यहाँ पर अब इसको छोड़ दिया रेस्ट होने के लिए, ढककर छोड़ दूँगी। और अभी उसके बाद आते टाइम जो है आप देख सकते हैं काफ़ी सारी सब्जियाँ जो है वो लेकर आए हैं, मैंने सब्जियाँ वगैरह मंगवाई थी। तो अभी जो है अपने पूड़े रेडी होने के लिए, खाने के लिए एकदम रेडी हैं। यहाँ पर जो है मैंने थोड़ा सा घी अपना तवे पे ही गरम कर लिया है। और तवे को भी ये, वैसे तो बहुत सारे लोग इंडक्शन वाले तवे पर जो है वो बनाते हैं, लेकिन ये अच्छा बहुत सारे लोग जो है तेल में भी बना लेते हैं, लेकिन मैं फ़िलहाल मैं घी में बना रही हूँ क्योंकि बच्चों को ना तेल वाले पसंद नहीं है और तेल वाले ना तब ज़्यादा अच्छे लगते हैं जब गुड़ का पानी हो। ये चीनी का था तो देसी घी वाला जो है अच्छा लगता है। तो बैटर मैंने इसमें फैला लिया है और साथ साथ में जो है इसमें ना एक चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है, चाहे आ, मतलब बैटर जब डालते हैं ना उस टाइम पे तवा गर्म होना चाहिए, ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, ज़्यादा ठंडा नहीं होना चाहिए, बीच का होना चाहिए और हर एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है। और उसके कितनी देर के बाद उसको आपको स्टार्टिंग में अलट पलट जो है वो करना है, तो हर चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है। और साइड से साइडों से मैंने थोड़ा थोड़ा उतार कर देखा कि नीचे से रेडी हुआ कि नहीं, तो नीचे से रेडी हो गया था। और इंडक्शन वाले एकदम जैसे फ्लैट तवा होता है ना, अगर आप फ्लैट फ्लैट तवे पे बनाते हैं तो और भी ज़्यादा अच्छे बनते हैं। इसमें क्या है, ये लोहे का बीच में ज़्यादा थोड़ा सा गहरा है ना, तो बीच में थोड़ा सा बैटर एक्स्ट्रा हो जाता है, तो दबा दबा कर अच्छे से सेकेंगे तो बीच का हिस्सा जो है वो कच्चा नहीं रहने वाला है। और ये देखिए बिल्कुल नज़दीक से भी मैं आपको दिखाऊंगी कि बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी। अभी मैं ना एडिटिंग कर रही हूँ, उस टाइम पे भी जो है आ, मेरे मुंह में पानी आ रहा है, खाने का जो है वो मन कर रहा है, क्योंकि इस तरह की चीज़ क्या होती है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है भाई, बहुत बहुत ज़्यादा बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आती है। ये रेसिपी है ही ऐसी कि बड़े छोटे हो या बड़े हो, बुज़ुर्ग चाहे कैसी भी हो, आ, मतलब एकदम परफेक्ट तरीके से आप बनाते हो ना तो सबको बहुत ज़्यादा पसंद आती है। नहीं तो ये ये जो है कच्चे कच्चे भी लगते हैं और अच्छे, नहीं तो फिर अगर प्रॉपर तरीके से नहीं बनेंगे तो टेस्ट भी नहीं आएगा इनका। तो आप ये देखिए, नहीं तो आप ऐसा, आपको ऐसा महसूस होगा कि आपने कच्चा चून जो है वो खा लिया, आटा जो कच्चा आटा जो कहते हैं ना वो खा लिया। और अभी जो उसके बाद कुछ शूट नहीं किया, अभी हो गई नेक्स्ट मॉर्निंग। और यहाँ पर जो है जो एक रज़ाई है उसको मैं उठा के बेड में रखने वाली हूँ। सामान भी यहाँ से उठा रही हूँ, ड्रेस वगैरह भी उठा रही हूँ। और वरुण को आज मैंने स्कूल नहीं भेजा है, रात को ही वरुण को बहुत तेज़ बुखार जो है वो हो गया था, तो वरुण की आज मैंने जो है वो छुट्टी करवा के रखी हुई है। और यहाँ पर जो है सारा का सारा सामान जो है मैं उठा दूँगी, धोने वाला मैंने धोने में डाल दिया है क्योंकि यहाँ मैंने एक साथ इकट्ठा करके रखा हुआ था जो भी सामान कपड़े वगैरह मुझे धोने थे। और बाहर मैंने लगा दिया, एक स्लॉट मैंने लगा दिया है और स्लॉट धुलता रहेगा तब तक मैं अपने बाकी के काम जो है वो निपटा लूँगी। बहुत बार ना अब ये महसूस होता है कि आ, आ, मतलब मेरे पास ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, मेरे कपड़े धोने का एक बहुत बड़ा काम जो है वो ख़त्म हो गया। सिर्फ सुखाने होते हैं, डालने होते हैं, सरफ डाल दो अपने आप धुल जाएंगे, निचुड़ जाएंगे और सूखा बस सूख भी जाएंगे, बाहर हमें हैंगर पे सुखाने सुखाने होते हैं। तो मेरे को ये अब अब ये महसूस होता है कि जब मेरे पास सेमी ऑटोमेटिक मशीन थी उस टाइम पे मैं कितना मतलब कैसे मैं मैनेज करती थी, कैसे मैं सारे काम निपटाती थी, कैसे क्या कुछ जो वो होता था, कितना टाइम मेरा जाता था। अभी भी टाइम अब ऐसा लग रहा है कि ऑटोमेटिक होने के बाद भी मेरे पास टाइम की कमी है और सेमी ऑटोमेटिक थी तब भी मेरे पास टाइम की कमी थी। पता नहीं क्यों ऐसा क्यों महसूस हो रहा है मुझे। अच्छा, कमेंट आया था कि दी आपने शादी के लिए कैसा कैसा क्या सूट जो है वो सिलवाया, तो आप ज़रूर मतलब दिखाना हमें। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं ज़रूर दिखाऊंगी, क्योंकि शाम को मैं लेने के लिए जाऊंगी, यानी मैं फ्राइडे, आज फ्राइडे है तो शाम को ही लेने के लिए जाऊंगी। मैं गई थी एक दिन, उस दिन जो है अपना कुर्ता जो है रेडी किया था वो पहन कर देख कर आई थी, उसकी फिटिंग वगैरह सही है कि नहीं प्रॉपर। लेकिन मुझे जो मेरी टेलर है ना वो भाभी जो उनसे उनको ना मुझे देखने की ज़रूरत नहीं होती, एकदम जी लगा के बहुत अच्छा एकदम मतलब एकदम प्रोफेशनल टेलर जो सिलते हैं ना वैसे सूट जो है वो सिलती हैं और एकदम परफेक्ट जो है। और आप दो लोग देखते भी हो मेरे, मैं जितने भी सूट पहनती हूँ एकदम फिटिंग बहुत अच्छी होती है सारे सूटों की। फिर भी मैं एक बार मतलब भाभी मानी नहीं तो मैं एक बार ट्राई करके देख कर आ गई थी। आज शाम को जाऊंगी तब मैं टाइम लगेगा तब, क्योंकि फिर क्या था ना रात को मैंने आपको बताया कि वरुण की भी तबीयत ख़राब हो गई थी, बुखार हो गया था उसको, तो टाइम लगेगा तो रात को ले आऊँगी, नहीं तो नेक्स्ट वीडियो में मैं जो आप लोगों के साथ पक्का शेयर करूँगी। मंडे तक मेरे सारे सूट सिलकर जो है वो आ जाएंगे। अभी मैं कैसे कैसे सूट सिलवा रही हूँ तो वो सारे सूट जो है वो मंडे तक चारों चार सूट सिलवाए अभी मैंने, चारों के चारों जो है वो सिलकर आ जाएंगे। आते ही तुरंत जो है आप लोगों के साथ मैं वीडियो शेयर करूँगी।
और अभी एक स्लॉट मेरा धुल गया है, कपड़ों को मैं सुखा देती हूँ। और सुखाने के बाद जो फिर मैं साथ साथ में ना हिमांग वरुण को भी संभाल रही थी और साथ साथ में हिमांग को भी संभाल रही थी। और मतलब ये था कि बस काम हो जाए, क्योंकि क्या होता है ना कि बच्चा बीमार होता है तो इतना खास करने काम करने का मन नहीं करता, दिमाग ना उधर ही अटका रहता है कि हाँ बच्चा बीमार है उसके पास जाके बैठ जाओ। और बट इस टाइम पे ना ज़रूरत फिर भी बच्चे को होती भी है कि एक अटेंशन की ज़रूरत होती है बच्चे को कि उसका कोई ध्यान रखे और दवाइयाँ वगैरह टाइम से जो है वो देते रहे। बच्चा क्या चाहे बड़ा भी है उसको हर किसी जब बीमार होता है ना तो हर किसी को जो है वो अटेंशन की ज़रूरत होती है और हमें अटेंशन जो है देनी भी चाहिए। तो यहाँ पर कपड़े वगैरह मैंने सुखा दिए हैं, एक स्लोट जो है सुखा दिया, दूसरा भी मतलब जो है मशीन में मैंने डाल दिया है, दूसरा भी अभी जब तक जो है वो सूख जाएगा तब तक जो है वरुण को तेज़ बुखार था तो मैंने सोचा उसको ना ठंडी पट्टी वगैरह करके जो है वो मैं रख देती हूँ। और ये वरुण जो है हिमांक भी जो स्कूल से आ गया था तो वरुण हिमांक को मैंने इसको यहीं पे बिठा के रखा हुआ था, ये भी नाराज़ जो है वो चल रहा था अभी यहाँ पर। तो अभी मैं इसको ना ठंडी पट्टी रखी हुई थी, चेक कर रही थी इसको ना, बहुत बिल्कुल दूर से भी आपको दिखाई दे रहा होगा चेहरा एकदम लाल जो है वो हो गया। और इस बार हमारे यहाँ ना आसपास में मैंने बहुत सुना है, जिसको भी चाहे बच्चा या बड़ा, जिसको भी बुखार हो रहा है उसको साथ में ना पेट में दर्द भी हो रहा है, पता नहीं क्यों। अभी तो बाकी वीडियो मंडे को या कोशिश करूँगी या ट्यूसडे को पूरा शेयर करूँ आपके पास सूटों का। आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। टिल then bye bye. जो फर्स्ट टाइम विजिट कर रहा है लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। Thank you so much for watching my vlogs. Thank you.